हेलो फ्रेंट्स विल्कम टू दी चानल तो हमने एक कल क्लास चैन्थ की हिस्ष्वी का चैप्टर वन का पार्ट वन डिसकस किया था जिसमें हमने इदी फ्रेंच रिवल्यूशन के बारे में पढ़ा था अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे the making of nationalism in Europe तो यूरोप में nationalism कैसे स्थापित हुआ देखो nation state बनाने के लिए यह nationalism की भावना आना जरूरी थी यह nationalism की भावना आएगी लोगों में revolution करेंगे लोग और फिर जीत भी सकते हैं तो बेसिकली nationalism की जो feeling है उसकी स्थापना होना बहत जरूरी है तभी जो है nation state का emergence हो सकता है जब लोग फायर होंगे न अंदर से कि हमें अपना independent country चाहिए तभी जो है एक independent country बन सकती थी यूरोप में तो if you look at the map of mid 18th century Europe you will find that there were no nation state यूरोप में mid 18th century में कोई भी nation state exist नहीं करती थी कोई भी independent country exist नहीं करती थी आज हम Germany को जानते ही है हम Italy को जानते ही है हम Switzerland को जानते ही है तो ये उस समय पर Germany, Italy, Switzerland नहीं कहलाते थे ये कुछ kingdoms थी जैसे डशी के kingdom हो गई कुछ canton के kingdoms हो गई जिनके जो rulers थे वो autonomous territories पर रूल करते थे थे ना whose rulers had their autonomous territories यानि कि उनकी कोई particular territory होती थे जहां पर रूल करते थे तो Germany, Italy, Switzerland पहुत सरे इसी और भी countries आज जो हम बोलते हैं उस समय पर दशीज यां canton थी डशीज के होता है डशीज होती है वो countries जिन पर ड्यूक रूल करते हैं जिन में एक king रूल करते हैं और canton होती है वो countries जिन पर क्यों होता है जिन में इन में से कुछ जो है जर्मनी, Italy, Switzerland और बहुत सरे countries उन में से कुछ जो है वो डशीज में आती थी और इन एरियास में जो rulers होते थे ना जो डशीज के डशी kingdom हो गई जो canton kingdoms हो गई यहां पर जो rulers होते थे उनके पहुत अटनॉमस territories होती थी यानि कि जिस territory पर रूल करते थे उसका पूरा उनका जो session चलता था राजाओं का तो डशीज और कांटन्स यह दो तरह की kingdoms है डशीज के example आप कुछ countries के सकते हो कांटन्स में कुछ countries आती थी चीक है इस्टन अन सेंट्रल यूरोप पर अंडर ऑ्टो क्रिटिक मुनार्की इस विद टेरिटरीज फिच लिफ डाइवर्स पीपल एक सेकेंड अब यहां पर क्या कहते है देखों यहां पर इस्टन अन सेंट्रल यू यहां पर बोलते हैं इस्टन और सेंट्रल यूरोप किसके अंडर में था यह अंडर में था ओटो क्रिटिक मुनार्की इस के विदिन टेरिटरीज फिच लिफ डाइवर्स पीपल तो यह जो ओटो क्रिटिक मुनार्की होती थी है ना यह मुनार्किल एरियास में मुनार्कि वह सोते थे उनमें एक टानी होती थी उस अप अलग अलग होते थे और अपने को अलग अलग ही मानते थे एक यूनाइटिट्बन इसकी भावनानी होती थी जैसे मैं करूं मैं एक इंडियन हूं इस देश का हर नागरिक अपने को सबसे जो राजा होता था वो सारी बावर exercise करता था वो जो कहता था वही होता था लोगों को समें कोई रोल नहीं होता था लोग अपने को associate नहीं करते थे उस country से उस region से so they did not see themselves as sharing a collective identity और a common culture उस समय पे जो लोग थे वो एक common identity को collective identity को culture को follow नहीं करते थे यानि एकता नहीं थी लोगों में collective identity share नहीं करते थे collective identity यानि कि हम सब क्या है हम सब इंडियन है जैसे हम बोलते है हमारी collective identity है कि हम इंडियन है common culture follow नहीं करते थे अब हमारे इंडिया में ऐसे बहुत सरे अज्यस दिवाली है हो ली है यह ऐसे festivals है जो पूरी country में धूम धाम से मनाए जाते हैं तो यह हमारे country के एक culture है हमारे country के बहुत और ऐसे cultures है हम जानते है जो पूरे country का हर citizen follow करता है often they even spoke different languages and belong to different technique group अब country में लोग जो है डिफरेंट भाशा बोलते थे मतलब आप देखो जैसे हमारे country में भी different भाशा बोलते हैं लेकिन हमारे country में हर भाशा को value देते हैं और सीखने सीखना चाहते हैं स्कूल्स में सिखाई भी चाहती हैं लेकिन यहापे क्या होता था जो person ज मेरे लिए gujarati भाशा कोई value लेकिन आज लोग माराथी भाशा गुजराती भाशा बंगाली भाशा सब सीखना चाहते हैं और सब मतलब जो लोग है वो एक तरह साब कह सकते हूं कि एक unitedness को follow करते हैं even अगर हमको किसी दूसरे person से मिलना इंडिया में जिसको हिंदी नी आती जैसे south के लोग हो गए तो हमें common language होगे English में बात करते हैं लेकिन उस time पे क्या था लोग में बिलकुल unitedness नहीं थी लोग अलग-अलग language बोलते थे common language कोई नहीं बोल पाता था और लोग सीखना नहीं चाहते थे दूसरे की languages को सबसे वड़ी दिक्कत यह थी and they belong to different ethnic group ethnic group होते है कि वो जो religion था उनका जिस religion से belong करते थे सबका बहुत अलग था और इस एकता अनेकता को एकता में लेना उस समय पे मुम्किन नहीं था क्योंकि वहाँ पे तो क्या थी democracy नहीं थी वहाँ पे मुनार्की थी तो लोग बिखरे हुए थे Habisburg Empire अब यहाँ पे एक example है एक case study है Austrian Hungary Empire जो की Habisburg Empire कहती है उसकी तो देखो Austria Hungary में जो empire rule करती थी वो थी Habisburg Empire और इस Habisburg Empire में different regions और different लोग आते थे इसमें Habisburg Empire में एक Alpine region आता था Alpine region में आपके और छोटे regions आते थे जैसे टाइरॉल हो गया Austria हो गया Suddental Land हो गया फिर Bohemia एक region आता था Alpine में वेर दी अरिस्ट्रोक्रेसी वोस प्रेडॉमिनेंटली जर्मन स्पीकी एलपाइन रीजन में यह सारे रीजन्स आते हैं जैसे टाइरॉल और ऑस्ट्रीया Suddental Land बोही मिया यह सब और यहां पे जो अरिस्ट्रोक्रेसी होते थे जो अमीए लोग होते थे जर्मन स्पीकिंग अब यहां पे एक आता है इतालियन स्पीकिंग रीजन इतालियन स्पीकिंग प्रोवेंस थी वहां पे लुंबाड अब इतालियन स्पीकिंग रीजन में आपके लुंबाडे और विनेशिया यह दो रीजन्स आते थे फिर हंगरी एक तीसरा रीजन आता है और यहां पे जो कि आपर ऐंडिया में हर्य आज्डान भाशड़ राजस्थान हेलोग तो देखो श्रेयर हंग्रिया है ऐस्ट का इलपाइन जिसमें और च्टे दिये जिसमें और च्टोटे च्टोटे माहेगर सपिकंग जाथर में हांगरी का हुथा था गलिशिया जो था वहा पे फीज पॉलीज थी तो एक रीजय का गलीशिया और यहांh allowed is Polish बोलती थे तो इन ग्रूपस के अलावा थ्री डॉमनेंट क्रूपस के अलावा भी थ्री हुए फोर हुए कित्ते हुए देखते हैं एक तो हुआ हमारा अलपाइन रीशन फिर एक हुआ हमारा इटालियन स्पीकिंग रीशन और एक हुआ हमारा हंगरी और एक हुआ हमारा गिलीशा फोर हुए बिसिकली तो मेरे को लगता है फोर है आप थरी मतलिकना आप फोर भी मतलिकना आप तो बोलना तो कोई एक सिंपल केस्टेडी आएगी तो वना आती नहीं है और जातर इसमें अब्जेक्टिफ टाइप्स होया सकते हैं तो आपको जो मैं बता रही हूं वो रखना दिमाग में ज्यादा कुछ जो बुक में लाइन्स लिखी है था उसको अगर रटने बैठ होगे तो रटनी पाओगे क्योंकि बहुत ज्यादा लेंदी चाप्टर है और तफ है अब इन गैलीश्य दी अरिस्टो क्रेसी स्पोग पॉलेश बिसाइड इस त्री डॉमिनेंट ग्रूप्स और अलसो लिव्ड विदिन कि इक minus ऑड्री आफ और यहां पर तो आपने देखा कि यह कुछ कॉमिनेटी श And यह बूँऑ मेर गाध्यूंस को जीएट लाइन थेएञ डरंयर बूह बंदी लोगे उभक्ि शंव थे अब हरो इपीजन सेण पीपटल अीमौविनिरीटग बीवघ्स टाम होतए ठे होते थे करनॉलिया में, क्रोट होते थे साउथ में, रोमन होते थे एस्ट में इंट फ्रंजल्वानिया तो अगर एंपरोर यानि कि अगर हम क्या करें हम बिसिकली तो अब इतने सारे डाइवर्सिटी थी, लेकिन एक कॉमन चीज थी और वो कॉमन चीज थी कि यह सब लोग एंपरर के लोग थे, इन सब को एंपरर की इज़त करनी होती थी, यह एंपरर के सबॉडिनेट्स थे, मास्ट थे, लोग थे, तो देख़ए यहाँ पे हमने देखा क हुआ है अ एपन की हमारे ऐस्डरी हाँंगरी एंपाियर उन्हें दिफ्रेंट तुबलती हैं उस्के अलावा चांडर में की ना भाते pipeline शा व define रोती घॉंगरी यह पर बेजनट्स जिन जिलर्णाकों में रहते थे रोमद्स ते जो कि ट्रांद सल्वानिया में रहते थे अब यहांपे आता है अरीोक्राइसी रहे नियुमिडल क्लास यह बहुत ही इंपोर्टेंट है बच्चो इसको ध्यार रखेंगे हम सब so students keep this thing in mind that what is basically aristocracy and यह new middle class क्या है यह new middle class क्या है तो इसको हम थोड़ा सा समझते हैं एक plain side बात कर रहे हैं हम aristocracy की देखो aristocracy का क्या मतलब है aristocracy basically aristocrat लोगों को कहा जाता है और उनकी lavish life को aristocracy कहा जाता है तो aristocrats वो लोग होते हैं जो अमीर होते हैं aristocracy मतलब अमीर, rich people और उनकी lavish life को aristocratic life कहा जाता है या aristocracy कहा जाता है अब यह जो लोग होते थे यह जात तर king के relatives होते थे king के relatives होते थे रिश्टेदार होते थे और ये पड़े लिखे हो ना हो doesn't matter लेकि इनके पास क्या होती थी बहुत सारी wealth होती थी अब ये wealth इनके पास किस form में होती थी एक तो cash form में होती ही थी और एक इनके पास होती थी property यानि land की form में लाइंड की फॉर्म में होती थी अब ये तो भे टीक है चलो ये तो अपने पुछते हैं नी मज़े मार रहे हैं लेकिन अब अपने दम पे खड़े हुने वाली एक आती है नई क्लास नई क्लास कहलो नई एस्टेट कहलो जो कि बेसिकली थर्ड एस्टेट का एक एडवांस रूप थी थर्ड एस्टेट के ही कुछ पढ़े लिखे लोग थर्ड एस्टेट के ही कुछ ग्यानी लोग जो कि भले ही एरेस्ट्रोक्रेटिक ना हो बहुत अमीर ना हो लेकिन ये से अमीर होते थे ये educated होते थे सबसे बड़े इनके पास जो विरासत थी इनके पास educated होते थे बड़े लिखे होते थे और इस सज़े से इनको मिड Remote class कहा गया, Middle class इसलिए कहा गया क्योंकि ये बहुत अमीर नहीं बहुत गरीब नहीं लेकिन ये बहुत educated होते थे तो इनके जो ideas थे वो थे आजादी की तरह ये आजादी चाहते थे वैसे भी थार स्टेट के थे नोंने देखा था अपने भई दादा दादी मम्मी पापा को परिशान तरबते हुए लेकिन ये पढ़ लिख लिए थे चुकि इस वज़े से इनके पास बुद्धी आ गई थी ग्यान आ गया था और ये liberals कहलाए थे liberals कौन होते है liberals होते हैं वो जो आजादी की धारणा रखते हैं जो आजादी चाहते हैं जो दारवाद चाहते हैं liberalism को हम दारवाद कहते हैं दारवाद चाहते हैं तो middle class को ही liberals कहा जाता है इसलिए जब हम आगे liberals के बारे में पढ़ेंगे liberalism पढ़ेंगे तो वहाँ पे जो हम liberals की बात करेंगे वो और कोई नहीं बलकि educated middle class ही होने वाली है अब यहाँ पे क्या है socially and politically a landed aristocracy was the dominant class on the continent socially भी और politically भी socially कैसे समाज में इज़त थी इनकी समाज में इज़त कैसे थी क्योंकि politically बड़े strong थे ना राजा के रिष्टेदार थे जी कहें राजा के रिष्टेदार थे तो पैसा भी कम नहीं होता और पैसा भी कम नहीं होता इज़त भी है society में socially और politically ये अच्छे लोग कहला है है the members of this class were united by a common life that cut across regional divisions अब यहाँ पे जो aristocracy है जो aristocratic लोग होते थे ये पूरे continent में यूरोप में बात करें तो बहुत जादा नहीं थे लेकिन जितने भी थे ये सब एक जुट थे अब देखो वैसे तो अना ये aristocracy different different regions की होती थी कोई कहीं की कोई कहीं की पूरे यूरोप में कोई कहीं बैठा है कोई कहीं बैठा है लेकिन ये सब लोग एक दूसरे के रिश्टरदार होते थे सगे संबंधी होते थे जितने भी aristocracy होते थे एक दूसरे के सगे संबंधी होते थे जान पहचान के friends होते थे और इस वज़े से जान पचान के होते थे अमीर होते थे एक दूसरे के तो aristocracy एक दूसरे के परिवार में ही शादी करते थे आप कोई गरीब से तो शादी करेगा नहीं तो यह लोग क्या करते थे जितने भी सारे एरिस्टोक्राइट होते थे इनकी शादी एक दूसरे में ही होती रहती थी यानि कि यह एरिस्टोक्राइट कॉमिनेटी की अपनी अलग मारेज होती थी एरिस्टोक्राइट कॉमिनेटी जो थी वो किसी अपने नीचे कॉमिनेटी से कभी भी मारेज ने करती थी अपने परिवारों की कभी भी मतलब marriage नियुकरवाते थे वो हमेचा aristocrate से ही होती थी तो एक aristocrate की marriage दूसरे aristocrate से ही होगी और regional divisions को खतम करते हो यानि कि अलग-अलग areas में रहते थे ये लेकिन doesn't matter ये सब फिर भी एक थे, कम थे पूरे यूरोप में फैले होए थे लेकिन फिर भी एक दूसरे के contact में थे they own estates in the countryside own estates in the countryside यानि कि ये जमीने ओन करते थे कहां पे villages में भी and also townhouses townhouses होते हैं town में घर जो की होते हैं बड़े बड़े बंगलो ठीक है they spoke French for purpose of diplomacy and in high society अभी अपने को अमीर मानते थे अलग मानते थे इसलिए अपने को अलग दर्शाने के लिए French speak करते थे French बोलते थे for the purpose of diplomacy यानि कि अपने को अलग दिखाने के लिए अपने को अलग दिखाने के लिए ये कौन सी भाशा बोलते थे ये France भाशा बोलते थे और इनकी जो फैमिलीज होती थी वह एक दूसरे से कैसे जोड़े होती थी ऐसे जोड़े होती थी क्योंकि यहां पर यह कमणीटी जोग एक दूसरे के साथ ही शादी करते थे चिखे तो यह हमने देख लिया कि फ्रेंच के लोग होते थे अपने को अलग दिखाने के लिए जो भी डिप्लोमेटिक काम होते थे जो भी मतलब ऐसे काम होते थे तो टॉक्स हो गए, डायलोग्स हो गए, कॉन्फरेंसिंग हो गई तो वहाँ पर यह इंग्लीज भाषा, अपनी फ्रेंच भाषा का यूज़ करते थे और अपने हाई सुसाइटी में यह लोग फ्रेंच भाषा ही बोलते थे, इनकी फैमिलीज कैसे कनेक्टेड होती थी, चाइस ऑफ मारेज, एक अरिस्चोक्राट, दूसरे अरिस्चोक्राट आए, पीजैन्स, तो पीजैन्टरी जो थी, पीजैन्टरी पोपुलेशन थी, मेझौरेटी में, वैस्ट में, अगर हम पूरे उडिवोप में बोलें तो वैस्ट में, थी बल्क अफंग ओफ ि लायन्ड वस फार्म्ट वै टेनंट एंडällt वर्म्स, वैस्ट में जो लोग का East का पार्ट ले और Central Europe का पार्ट ले तो यहां पे हमें मिलते थे Land Holdings with characterized by Land Holdings. So in the Eastern and Central Europe, the pattern of Land Holdings was characterized by vast states which were cultivated by SERS. तो West यहां पे East में और Center में जो Land होते थे बड़े-बड़े होते थे और वहां पे कौन काम करता थे बड़े-बड़े Land है तो Small Owners यहां टेनेंट अपना काम खुद नहीं करते थे वहां पे सर्फ लगा दी जाते थे सर्फ होते हैं पीजेंट्स जो की बहुत वेस्ट में और East में वेस्ट में वेस्टन और पार्ट ऑफ उसेंट्रल यूरॉप दी ग्रोथ अंदुस्चिर् प्रोड़क्शन अंड ट्रेड में तो वेस्ट में कौन रहते थे गरीब लोग रहते थे तो वेस्टन आलाके में और पार्ट्स ऑफ सेंट्रल यूरोप पार्ट्स ऑफ सेंट्रल यूरोप यह नहीं कि सेंट्र पूरा सेंट्रल यूरोप में कुछ सेंट्रल यूरोप के हिस्सों में यह को पूरा सेंट्रल में रहते थे obviously गरीब लोग तो western और part of central योरोप में रहते थे middle class के गरीब लोग तब यहां पर क्या होता है western और central योरोप में डू ग्रोहन दो कहती है इंडेस्ट्रियल प्रड़क्शन कि growth of industrial production यानि की industries की growth होती है और trade की भड़ोतरी होती है meant the growth of the towns and the emergence of commercial classes whose existence was based on the production for the market अब यहां पे एक अलग तरह की class का emergence होता है जो कहलाती है commercial class और यह जो commercial class थी इसकी existence किस पे based थी on the production of the market आप कह सकते हो simple भाशा में they were based on trade production of market को जादा आपको लंबा चौड़ा लिखना जर्वत नहीं है based on trade trade पे यह based होते थे industrialization जो था यूरोप में होता है इंग्लाइन में होता है in second half of the 18th century सबसे पहले industrialization इंग्लाइन में शुरू होता है second half of the 18th century में लेकिन France में और जर्मन के कुछ इलाकों में थोड़ा लेट होता है during 19th century in its wake new social groups came into being अब जैसे जैसे industrialization हुआ एक नया social group आया जिसको अभी हापे commercial class कह रहे थे वो basically कौन थे वो थे middle class people तो अब यहापे क्या होता है कि एक नया social group आता है जो कि working class population होती थी working class population यानि कि इवर employed people है ना यह basically कौन कहलाते थे यह middle class कहलाती थी और यह किसकी बनी थी इसमें आते थे industrialist लोग जो industrialization में help का industrialize industries पे based जो थे businessmen जो trade पे based थे professional जो कि well educated थे तो यहाँ पे basically educated class का emergence होता है जो कि trade पे business पे based थी in Central and Eastern Europe these groups were smaller in number Central में और Eastern Europe में ही कम थे क्योंकि वहाँ पे तो वैसे भी कोई third class जादा नहीं थी वहाँ पे तो किवल servants आते थे लेकिन Western Europe में ही बहुत जादा थे it was among the educated liberal middle class liberal यानी जो आज़ादी मांगती हो दारवाती भावना रखती हो ऐसल मिडल क्लास थी educated liberal middle class थी यह the classes that ideas of national unity following the abolition of aristocrat privileges gained popularity इनकी उत्पण से इनकी उत्थान से इनके विकास से liberal middle class के विकास से क्या हुआ अब जो abolition of aristocratic privileges हैं यह बहुत ज़दा famous बात हो गई यार यह aristocrats हैं को जो extra privileges मिलते हैं यह सब खतम होने चाहिए अब यहाँ पर पढ़ते हैं what did liberal nationalism stand for तो liberal nationalism क्या है what is liberal nationalism अब nationalism तुम पता है हमें देश भक्ती की भावना liberal nationalism का मतलब क्या है liberals के मन में जो देश भक्ती की भावना थी तो जो अपने देश के प्रति उनकी भावना थी उसको अब हम जानेंगे वो क्या मानते थे की nationalism क्या है उनके लिए nationalism क्या था the ideas of national unity in early 18th century Europe closely allied to the ideology of liberalism तो national unity के जो ideas थे early 19th century Europe में यह बहुत जादा elite थे यह close थे to the ideology of liberalism तो national unity के जो ideas थे की एकता होने चाहिए लोगों में यह सारे जो ideas थे एक तरह से connected थे थोड़े बहुत liberalism से liberalism क्या होता है देखो liberalism एक latent word से आया है जिसका latent word है liberal और इसका meaning है free तो जो middle class के लोग थे वो liberalism थे liberalist जो liberals थे और वो liberalism के idea को put forward करते है तो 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 equality मिलने चाहिए law के सामने politically अब यहां पर इसका political मतलब जाने तो वो यह होगा कि जो government बने गी और उस government के बनने के बाद जो वो काम करेगी वो सब लोगों की सहमती से होने चाहिए government बने लोगों की सहमती से काम करें लोगों की सहमती से so government by consent यह ऐसी government हो जो लोगों के consent से ही चलती हो since the french revolution liberalism had stood for the end of the autocracy and clerical privileges of constitution and representative government through parliament यह क्या चाहते थे french revolution सही जो liberalism थे वो चाहते थे कि autocracy खतम हो autocracy होता है राजसी rule और clerical privileges यानि यह तो राजा है राजा के भाईवंदु है इनको अलग privileges मिलेंगे यह खतम हो एक constitution हो एक representative government हो और यह representative government कहां से चुनके आई हो through parliament parliament हो एक संसद हो वहां से representative government आई हो यह representative government हम जानते हैं कि कहां बैठेगी फिर संसद नहीं बैठेगी 19th century के जो liberals थे also stress the inviolability of private property तो जो 19th century के liberals है वो यह भी कहते हैं कि जो private property छीन ली जाती है ऐसा नहीं होना चाहिए बड़े लोग छोटे लोगों के private property छीन लेते हैं उस पर अधिपत्य जमा लेते हैं तो यह नहीं होगा equality before the law did not necessarily stand for universal suffrage अब equality यहाँ पर बात करीए equality before the law यह जो समानता है सब को मिलने चाहिए लेकिन यहाँ पर यह universal adult suffrage नहीं है क्योंकि यहाँ पर जो ladies थी जो women थी उनको अभी भी जो उनके हित में बात थी यहाँ पर सब बात हो रही थी man को लेके आदमी को लेके औरतों को लेके अभी भी कोई बात नहीं हो रही थी equality before the law यहाँ पर basically universal adult suffrage नहीं है यह universal man suffrage है क्योंकि यहाँ पर हर किसी आदमी को हर किसी मनुष्य को हर किसी विक्ती को right to vote नहीं मिल रहा है लेकिन बस कुछ गिने चुने लोगों को ही right to vote मिल रहा है जो revolutionary France था वहाँ पे जो पहला political experiment था liberal democracy में वह था right to vote वहाँ पे सबसे पहले right to vote किया गया and to elected was granted exclusively to property owning men अभ यहाँ पे जो right to vote थे सब को नहीं था केवल property owning men को था जो men property own करते हों जिनके 61 years से उपर की हो women's में नहीं थी तो इनको ही केवल right to vote था active citizens जो थे they were only given the right to vote जो men बिना property की होते थे और सारे की सारे ladies इनको political right से exclude कर दिया था only for a be brief period under the jacobinated all adult males enjoy suffrage अब यहाँ पे jacobin period जब आता है जब jacobin period आता है तो उसमें जो robosphere रूल करता है तो वहाँ पे क्यों होता है एक साल के लिए होता है वहाँ पे adult males अफरे जाती है यानि कि सारे के सारे man हैं जो अदमी हैं जो males हैं वो right to vote कर सकते हैं without property with property सब above 21 years of age सारे ही जो males है with property without property सब active citizens बन गए थे और women को अभी भी right to vote नहीं था लेकिन फिर जब नेपोलियन कोड नेपोलियन आता है तो नेपोलियन कोड वो establish करता है नेपोलियन आता है तो वो अपने जो rules है उनको नेपोलियन कोड कहता था basically उसने जो rules बनायत उनको नेपोलियन कोड कहता है अब वो जो नेपोलियन कोड है वो फिर से किन तक सीमित करती गई थी वो सीमित करती गई थी to the property owning men and men without property all women were excluded from voting rights तो basically women जो देख सकते हो आपकी वो अभी भी बहुत दबी हुई थी and उनको subject of the authority of father and husband माना जाता था कि marriage से पहले अपने पिता की और अपने marriage के बाद अपने husband के वो subject होंगे वो जो कहेंगे वो वही करेंगे उनको अपने जीने का, अपने कहने का अपने तरह से रहने का कोई अधिकार नहीं था Throughout 19th and the early 20th centuries women and non-property men organized opposition moved when demanding equal political right ठीक है तो अब यहां पे हम यह सब जान चुके हैं कि ladies अभी भी right to vote से वंचित थी और फिर से जो men above, men without property जो थे after Napoleon एक कोड वो भी क्या हो जाते हैं हटा दिये जाते हैं किस से right to vote से ठीक है Throughout 19th and the early 20th century 19th century और 20th century की शुरुआत तक सभी women non-property men ही क्या करते हैं जी डिमांड करते हैं equal political rights के लिए और फिर इनको आखिर कार मिल जाती है 200 साल बाद मिलती है इस पूरे कारे करम के में In the economic sphere अब अगर यहां पे हमने अभी देखो यहां पे हमने देखा political sphere यह political sphere था यह political किस्सा था चीक है? कि जो government है वो लोगों के लिए बननी चाहिए जो government है उसमें क्या जो government है वो representative होने चाहिए पार्लेमेंट से चुनी जाने चाहिए यह सब कुछ जो था यह सब हमने देखा था अभी यह political sphere था अब देखते है economic sphere liberalism stood for the freedom of market and abolition of state imposed restrictions on the movement of goods and capital economic sphere में liberalism का मतलब था freedom of market यानि कि हम जो भी trade कर रहे हैं जो भी business कर रहे हैं वो freely हो सके abolition of state imposed restrictions state imposed restrictions होते थे taxes जो की लगाया जाते थे बहुत ज़्यादा तो उनको हटा दिया चाहिए on the movement of goods and capital तो जो भी समान move कर रहा है उसके उपर बहुत सारे taxes लगा दिया जाते थे उनको हटाया जाए during 19th century this was a strong demand of the emerging middle class let us take the example of the German speaking regions in the first half of 19th century तो अब हम एक German speaking region का जो की first half of 19th century तक था उसका एक example लेते हैं Napoleon administrative measures had created out of the countless small principalities of confederation of 39 states Napoleon ने क्या किया था जो भी German speaking regions थे उनका एक 39 states का confederation बनाया था एक group बनाया था अब ये 39 states में जो भी trade होता था ना जैसे मान लो ये 39 states है A, B, C, D, D, C है ने 39 states है तो इन 39 states है जब मैं A state से B state में जा रही हूँ तो मेरी currency बदल जाएगी मेरा weight भी बदल जाएगा समान का मेरा measurement का जो तरीका है सब बदल जाएगा Each of these possesses its own currency weights and measures 39 states में हर state का अपना अपना currency होगा अपना weight होगा अपना measurement का unit होगा merchant traveling in 1833 जो 1833 में merchant travel करते थे from Hamburg to Nuremberg तो अब यहां पे क्या है जो भी merchant travel करेगा 1813 में 33 में from Hamburg to Nuremberg to sell his goods would have to pass through 11 custom barriers and pay a custom duty of about 5% at each one of them तो यह सब चीज़े 1815 में मिलब यह अपन की कौन थे तो वैसे तो हमको पता है कि जो नेपोलियन था वो 1815 में हार गया था लेकिन उसके बाद भी है ना conservatives आ गये थे जो कि obviously नेपोलियन भी conservative था वो भी वैसी धारणा रखता था जैसे कि उसके हार के बाद जो और conservative से वो रखते थे तो उन्होंने भी इसका जो system था बदलानी तो 1870 के example हो आप Hamburgs और Nuremberg जा रहे हो यह 39 states जो बनाई थी German-speaking इलाकों की उनका जो एक संगटन मिलना था उसमें से दो यह है Hamburgs और Nuremberg आप Hamburgs और Nuremberg जा रहे हो कुछ समान को बेशने तो आपको 11 custom barriers को pass करना पड़ेगा 11 custom barriers को pass करना पड़ेगा और हर आपको custom barrier पे यानि कि जो एक जगे पे आपको रोका जाएगा 11 जगों पर और 11 जगों पर क्या होगा आपको text पे करना पड़ेगा of about 5% at each one of them हर जगे पे 5% आपको text पे करना पड़ेगा चीग है duties were often levied according to the weights or measurement of the goods अब duties जो text लगाया जाता था वो समान के भार पे समान को measure करकी भी लगाया जाता था जो text लगाया जाता था अब हर जगे पे टाक्स लगाया जा रहा है साथी में जो समान को measure करके जो text लगाया जा रहा है वो बहुत time consuming होता था क्योंकि अब हर जगे पे अपना अलग-अलग measurement चलता था जैसे कि आपको एक मेटर आपको एक load को measure करना है चीक है तो वहाँ पे जो measurement की unit थी वो दी LA अब ये जो शब्द है ये हर जगे पे अपना अलग मत्रब लगता था चीक है अन एले ओफ टेक्स्टाल मतीरिल ब्रॉट इन फ्रांकफॉर्ट तो फ्रांकफॉर्ट एक रिजन है वहाँ पे मैं कहते हूं कि यह एक एले कपडा है तो एक एले का कपड़े का मतलब है 54.7 cm में में मैं कहते हूं यह एक एले का कपड़ा है तो वहाँ पे में मतलब होगा 55.1 cm नियूरंबर्ग में एक एले का मतलब है 65.6 cm फ्रेइबर्ग में क्या मतलब होगा 53.5 cm ठीक है ठीक है तो इधर आपका यह सब कुछ हो क्या अब ऐसे जो कंडिशन्स थी यह आफस्टेकल थी एकनॉमिक एक्सचेंज के लिए ट्रेड में बहुत मुश्किल आती थी बहुत ज़्यादा टाइम लगता था चीक है अब यह लोग क्या करते हैं यह जो लिबरल्स थे यह कमोश्यल क्लास कोई नहीं लिबरल्स कही थी यह आग्यू करते हैं फो क्रेशन ओफ यूनिफाइड एकनॉमिक टेरिट्री अलाउइं दा अन्हिंडर्ड मुव्मेंट अफ दी गूट पीपल इन कैपिटल तो यह क्या कहते हैं यूनिफाइड एकनॉमिक टेरिट्री बननी चाहिए तो अब क्या होता है कि यह लोग डिमांड करते हैं कि यूनिफाइड एकनॉमिक टेरिट्री बननी चाहिए यानि कि एक ऐसा इलाका बनना चाहिए जहांपे जो ट्रेड हो वो बिना किसी रोफ टो के हो एक ऐसा बड़ा एरिया एक ऐसा एक ऐसा टेरिटरी बनना चाहिए जहां पर जो भी ट्रेड हो चीक है वो अन हिंडर्ड हो बिना किसी रोक टोक के हो चीक है तो यह लोग यह चीज दिमांड करते हैं अब आगे देखते हैं हम क्या है यहां पर तो इन 1834 एक कस्टम यून बनाई जाती है कस्टम यूनियन क्या होता है यह संगठन होता है ज जाल्वरें भी कहा जाता है यह किस ने बनाया था यह परशिया और कुछ most German states जो हमने 39 German states की बात करी न तो इन में से कई सारी countries 39 German states में से कई सारी countries जो German भाशा बोलती थी तो वो सम मिलके और प्रशिया ये मिलके 1834 में custom union बनाते हैं जैसे हम Zolvarend भी कहते हैं टो किस्टम union बनाते हैं जैसे हम क्या कहते हैं जॉलवरेन भी कहते हैं तो custom union में क्या होता था custom union में आपका जो भी text जो भी measurement की unit है weights की unit है सब same होती थी वो बदलती नहीं रहती थी with time चीक है तो यह होता था हमारा जॉलवरेन या custom union का मतलब अब हमें इस चीज को थोड़ा हिंदी में भी समझने की कोशिश करते हैं तो इक अब यह कमोशिल अब मैं इसको सची chemHmm से आपको पूरा paragraph की तो धे आप इस शुरुआत क्या हुई स्चौ इस पूरा paragraph की कि जो यह commercial थी ऐसी परिस्थितियों में बहुत जादा परिशान रहने लग गई थी आर्थिक विने में यानि की रुक टोक होती थी विकास में बाधा आती थी चीक है तो इन्होंने कैसे सोचा कि ऐसे एक एक करत आर्थिक शेतर का निर्मान होना चाहिए कि ऐसे कुछ रीजन को मिला करके एक ऐसा रीजन बनना चाहिए जहां पे वस्तू के लेन देन में कोई भी हक्स शेप ना हो कोई भी किसी तरह की मतलब कह सकते हो कि हिंडरिंग ना हो यानि कोई भी रोक टोक ना हो लोग और पूंजी का आवा गमन बाधा रहत हो यानि कीट समान और जो लोग एक जगे से दुसरे जगे जा रहे हैं वो बाधा रहेत हैं नहीं अनहिंडर्ड मूफ कर सके 1834 में एक कस्टम यूनियन बनाई जाती है जॉलवरी और इसे किस ने सापित किया था अधिकांच जर्मन राजर अब जर्मन स्पीकिंग एरियास जो थे 39 जर्मन स्पीकिंग स्टेश सी वो और प्रेशिया ये मिलकर के बनाती है चीक है तो यूनियन अबॉलिश टारिफ बारियर्स ये जो यूनियन बनी थी इसने क्या किया इसने जो भी टारिफ बारियर्स थे यानि कि लेन देन में जो भी बारियर्स थे उनको खतम किया reduce the number of currencies from over 30 to 2 अपहले 39 currencies थी 30 currencies थी जो follow की जाती थी देगो 39 regions है 39 regions में 9 ऐसे regions है जिनकी currency same थी लेकिन कुछ ऐसे regions है जहाँ पे जो currency थी 30 ऐसे region से जहाँ पे जो currency थी बदलती रहती थी तो वो उन्होंने same करती और उसको reduce करती है to 2 अब जो creation था network का network अब creation किया गया बनाया गया network of railways को यानि railways को अच्छा बनाया गया इससे क्या हुआ movement अच्छा हुआ जादा अच्छे से economic जो अपना growth है वो हो पारा था a wave of economic nationalism strengthened the wider nationalist sentiment growing at that time तो यहाँ पे क्या बोलता है उस समय पना प्रही जो व्यापक राश्यवादी थी यानि जो ये economic nationalist थी कि भावनाओं को आर्थिक राश्यवाद की लहर ने मजबूत बनाया चीक है यानि कि इतना आपको समझने की economic nationalism भी हुआ अब यहाँ पे आदे रूडिवादी यानि conservatives उनकी सोच कैसी होती है conservative होती है अभी हमने liberals है कि अब हम इनका पोजिट देखर है conservative ऐसे सोच वेचार वाले लोग जो की traditions को बहुत importance देते हूं जिनके लिए families को संजो के रखना, property को संजो के रखना, हैना social hierarchies को रखना, church को रखना, मुनार्की को रखना बहुत important है तो 1918-15 में नेपोलियन हारा जब नेपोलियन हारा जो European government थी उनको conservatives का सामना करना पड़ा नेपोलियन भी conservative था लेकिन जब वो हारा तो अब लोगों ने फिर से demand की कि भे अब तो मुनार्की आ जाए जो conservatives थे उन्होंने क्या किया conservatives क्या करते थे believe the established traditional institutions वो believe करते थे जो कि already started traditional institutions है जो किसी देश ने किसी society ने बनाए है जैसे कि मुनार्की हो गया church हो गया, social hierarchy हो गया property हो गई, परिवार हो गया यह सब preserved रहने चाहिए मंदिरों को तोड़ा ने जाएगा social hierarchy इसको थापित रखा जाएगा property रखे जाएगी, family होने चाहिए सब की, यह सब कुछ अब जात जो conservatives थे however, did not propose a return to a society of pre-revolutionary days conservatives थोड़ा हलके हलके आगे बढ़ते थे तो अब conservators ने यह तो समझ लिया था कि हमें pre-revolutionary time पर नहीं जाना है यह revolution से पहले की time पर नहीं जाना है जो revolution ने कुछ changes लाए हैं वो अच्छे हैं उनको यह समझ में आया कि जो Napoleon है, उसने जो कुछ किया है वो अच्छा है इन्होंने समझा that modernization could in fact strengthen traditional institutions like मुनाकी इन्होंने यह समझा कि जो modernization है, थोड़ा बहुत अगर होता है, तो वो हमारे जो traditional institutions है जैसे मुनार्की हो गया, इनको थोड़ा और strengthen कर सकता है इनको तोड़ा और strengthen कर सकता है और strong बना सकता है तो state power को जाद अफेक्टिव और strong बना सकता है, यह नि मुनार्की को जाद अफेक्टिव और strong बना सकता है जो modern methods है modern army जो होती है और जो efficient bureaucracy है तो आधुनिक सेना कुशल नौकर शाही तो bureaucracy हमको पता है कि पुलिस कहते हैं dynamic economy dynamic economy यानि की एक गतिशील अर्थ व्यवस्था जो एक movement में economy चलती रहती एक flow में economy जो चलती रह रही है चीक है, feudalism को हटा देना, servdom को हटा देना, जो servants का system है, इसको हटा देना यह हमारी जो मुनार्की इसको और अच्छा बना सकते हैं तो उन्होंने कुछ modern शिक्सों को माना, 1815 में representatives of the European power, Britain Russia, Russia and Austria who had collectively defeated Napoleon met it to Vienna to draw up a settlement for Europe अभी यहां पे होती है treaty of Vienna Vienna एक युरोप में जगे है तो Britain, Russia, Russia and Austria यह चारे से देश थे जन्होंने मिल करके किसको हराया था? Yes Napoleon को हराया था 1815 में at the war of Waterloo battle of Waterloo, sorry तो इन्होंने जब Napoleon को हटाया यह वेइना पे ही चारोदेश मिले और इन्होंने ट्रीटी ओफ वेइना साइन करी The Congress अभी जो इनकी Congress थी यानि कि यह जो इनकी एक meeting थी जो सम्मेलन था इसको host किसने किया था? एक Austrian Chancellor थे Austrian Chancellor Duke Maternish उन्होंने इसको क्या किया था? Host किया था चीक है? तो यहाँ पे अब आपको इतना तो समझ में आई ही गया है कि यह Treaty of Vainak कि देश ने साइन करी थी तो यह objective में पूछे जा सकता है ब्रेटेन, रशिया, प्रशिया और आस्ट्रिया चीक है? तो अब यहाँ पे आगे दिखते है क्या होता है अब ड्यूक में टर्णिश थे जो कि क्या थे? एक Austrian Chancellor थे इन्होंने host किया था इस सम्मेलन को इस Congress meeting इस Congress को, इस मीटिंग को सम्मेलन को अब जो delegates थे यानि जो लोग आय थे representatives के रूप में प्रशिया, रशिया और ब्रेटेन के जो representatives आय थे delegates आय थे इन्होंने Treaty of Vena बनाई 1815 में with the object of undoing most of the changes that had come about in Europe during the Napoleonic War और इनका main जो टास्क था वो यह था कि जो भी निपोलियन एक वार के जो भी निपोलियन ने changes आय थे उन सबको हटाना था तो जो भी France ने France में Napoleon changes लाया था उन सबको हटाना था उनको यहां पर जो फ्रांस है यहां फिर से मुनार की लानी थी और वो भी कट्र मुनार की लानी थी हलकी फुलकी ने पूरी प्रॉपर मुनार्की लाने थी चीक है तो यहाँ पर ट्रीटी आफ वेहना साइन होती है और नेपोलियन से पहले जो सारे बदलाव उसने की तो उनको खतम करना था तो अब बॉर्बन डाइनिस्टी को फिर से हापिस थापित करा था बॉर्बन डाइनिस्टी में हमने किंग देखे थे लिव scholarship वो मर गए थे लेकिन बॉर्बन डाइनिस्टी में वो मर गए उनकी बाइक मर के उनकी बच्चे थे नहीं तो उनकी किसी कजन को जिनका नाम था लिविस फिलिप तो उनको क्या बना दिया जाता है अब राजय बना दिया जाता है फ्रांस ने जितनी सारी जो टेरिटरीज नेपोलियन के अंडर में एनेक्स की थी नेपोलियन ने फ्रेंच फ्रांस में जो अपना धिपत्य जमाया था तब उसने जिन जिन एरिया पे अपना कंट्रोल जमाता उन सब को हटा दिया गया तो वो सारी स्टेट्स को इंडिपेंडेंट कर दिया गया और क्या किया गया अभी यहां पर इंपोर्टेंट आता है कि फ्रांस के आजू बाजू में नौर्ट, साउथ, इस, वेस्ट हर अपना फ्रांस की और दूसरी कंट्रीज के बीच की अभी बाउंट्रीज कैसे बनेंगी तो यह बाउंट्रीज बन सकते हैं with the help of some countries ठीक है तो अब यहां पर हम यह सब देख चुके हैं कि यहां पर हम कहां पर थे, कहां पर थे, येस, कंजरवेटिव्स के बारे में देख तो कंजरवेटिव्स के बारे में जाना कि रूड़े वादी होते थे, पुराने सोचचार रखते थे, अब यहां पर ट्रीटी ऑफ वेइना जब साइन होती है, तो ट्रीटी ऑफ वेइना के बाद जो बोवन डाइनस्ट्री उसको फिर से हां पर इंटर्डीउस कर दिया ज जाता है और जो भी नेपोलियन नें ठेरेटरीज एनेक्स की थी फ्रांस के इरद गिरद तो उन सब को इंडिपेंड्डेंट कर दिया जाता है और फ्रांस के बायंडरीज पर फ्रांस के यह नॉर्थ में है किसके फ्रांस की तो kingdom of netherlands में बेल्जियम आता है और इस बेल्जियम को set कर दिया गया था in the north of France फिर जो south है south में आता है पेडमॉंट रीजन पेडमॉंट एक रीजन है country है कहां पे हमारे यूरूप में तो France के south में गेड़ कर दिया जाता है और यह जो गेड़ मॉंट होता है पेडमॉंट होता है south में of the France को this तो यह से मारे फ्रण्स है यहां पेडमॉंट रीजन है तो इस पेड़ मॉंट रीजन के साथ में लगा दिया जाते हैं गेड़ रिजन in the देया यूजह होता है इस इसको ज्रेजियम को तो यह इसको नौर्थ में हो गया चीक है उसके बाद क्या आता है उसके बाद आती है हमारे प्रशिया तो प्रशिया पुस गिविन important new territories on its western frontiers प्रशिया यहां पे है तो यहां पे कुछ important countries जो है वो बना दी जाती है उसके western frontiers पे तो यह प्रशिया है यह इसका western side है तो यहां पे for protection कुछ countries बना दी जाती है चीक है जो आस्ट्रिया है उसको northern इटली का control दे दिया जाता है तो आस्ट्रिया कहां पे हम इसको map में अगर locate करेंगे map में map में map में yes यहां पे हमें दीख जाएगा आस्ट्रिया तो यहां पे यह आस्ट्रिया है और यहां पे हमारा जो यह area है यह small states जाने की है इतली का area है तो इतली में आस्ट्रिया जो है आस्ट्रिया से joint है यह इतली तो इस इतली को बना दिया है इस इतली को इतली speaking region को हम sign कर देते हैं आस्ट्रिया के साथ जो की production देगा तो किसको हमको किस से फ्रांस से ठीक है हमको मतलब और कंट्रीज को तेन उसके बाद क्या होता है कि और श्रांस के इस्ट में रशिया आते है और जो प्रशिया है उसको अलडरी कुछ वेस्टन कंट्री जो है आस्ट प्रेटेक्शन दे दी जाती है उसके लावस को पूर्शन और सेग्जोनी कहां पर है इसको हम देखते हैं यस इधर आते हैं, तो यहाँ पर यह जो प्रशिया है लोकेट ने कर रख़ा यह एरिया पॉर्टिकुलर्ली यह एरिया जो हम बोलते हैं, सेग्जोनी का एरिया, छीक है यह यहाँ पर हम यह सब जान चुके हैं कि कौन कौन सी कंट्री किन किसाथ मिला ली गए थी जो में इं मुनार्की आये क्योंकि और यूरोपियन कंट्री को डड़ था कि अगर यहां पर इस तरह से रिवल्यूशन चलता रहेगा हमारे कंट्री के लोग भी रिवल्यूशन की डिमांड करेंगे और ऐसा होगा तो हम तो खतम तो मुनार्की को लाना यहां पर सबसे बड़ा मोटिफ था जो कि नेपोलियन ने खतम कर दिया वैसे नेपोलियन था तो कंट्रावेटिव नेपोलियन था तो डिक्तेटटर लेकिन उसको कहने को मुनार्की थी लेकिन जो एकसाइस हो रही थी वो एक दरे से डेमोक्रेसी की तरह थी कंट्रेटिव रजीम सेट अप इन 1815 वह और जो conservative regime बनती है conservative regime यानि जो रोड़ी वादी या रोड़ी वादी वाली सोच जो रोड़ी वादी वाली सोच की जो वहाँ पर regime बनती है वहाँ पर जो rule बनता है 1015 के बाद वाट्टो क्रेटिक होता है they did not tolerate criticism and dissent तो conservative criticism को और dissent को यानि कि criticism or dissent का मतलब हम जानते हैं कि वो क्या अपन कहते हैं न कि अपनी बुराई को अपनी criticism को नहीं जेल सकते थे तो वो basically आप कह सकते हो आलोचना को बुराई को और एहसहमती को dissent to the earth अहमती को नहीं जेल सकते थे औरों की and sought to curve activities that question the legitimacy of the autocratic government और conservatives चाहते थे कि हम किसी तरह से दबा सके वो सारी activities को जो कि question करती हैं जो कि यह पूछती हैं जो कि यह कहती हैं कि जो यह autocratic government है question करती है autocratic government से उनकी लज़े के message कि यानि कि उनकी functioning को जो question करती है ऐसे activities जो कि autocratic government के functions को question करती हैं वो सब खतम हो जाए most of अब यहां पर क्या करते हैं यहां पर ही impose करते हैं censorship laws को to control what was said in newspapers news papers में जो कुछ भी कहा जाता था अब वह सब कुछ किसके साबसे होगा censorship यहांने की जो राजा कहेंगे हां यह ना उसके साबसे होगा तो राजा ने का कि यह चीज छपनी चाहिए तो चपेगी नहीं चपनी चाहिए क्या जपनी चुपनी चाहिए भी राजा जानता है अपनी तारीफ चपे और अपनी क्या नहीं चपनी चाहिए तो censorship यहां पर लागू कर दी गई थी किसमें, जो कुछ भी newspapers में, books में, plays में, songs म कहा जाता था, वो सब कुछ कंट्रोल होता था by the king and reflected the ideas of liberty and freedom were restricted तो जो भी, देखो censorship का मतलब क्या हुआ, कंट्रोल किया जासा के newspapers को, placebooks यह सब को, और कंट्रोल किया जासा के liberty of freedom के ideas को भी ठीके, तो दबाने की कोशिश गए थी आपे liberalism को, जो memory थी ना, French Revolution की mandilis continue to inspire liberals वैसे तो दबाया जा रहा थे आपे liberals को और उनके विचारों को, लेकिन जो French Revolution ने इनके energy भढ़ती थी ना, दिमाग में liberals के तो उनको inspire करती रहती थी, एक major issue जो हुआ था taken up by the liberal nationalists who criticized the new conservative order was freedom of press तो एक बहुत बड़ा issue जो liberal nationalists ने लिया था, वो था freedom of press, कि आपने press, यानि कि जो कुछ छापा जा रहा है, जो कुछ लिखा जा रहा है, उसमें जो इतनी restrictions रख दिया है, यह गलत है freedom of press होनी चाहिए और आपने उसे चीज़ को कह किया है दबाया है, खतम किया है लोगों के अब revolutionaries के बारे में जानते हैं अब यह liberals कौन होते हैं, middle class के लोग revolutionaries कौन होंगे, middle class के लोग liberals, revolutionaries सब वो थे, जो कि क्या चाहते थे, nation state चाहते थे तो 1815 के around, अब fear of repression चल रहा था और इस वज़े से liberal nationalists जो थे, वो underground काम कर रहे थे यानि कि सामने सामने काम नहीं करे थे, छुपके कहीं काम कर रहे थे कई secret societies बनाई गई थी, European states में जो कि revolutionaries को train करेगी और उन तक जो ideas है revolution के वो पहुचाएगी लोगों तक जो ideas हैं पहुचाएगी तो बी revolutionaries अडिस चाहिए में तक commitment तो पोज मुनार्किया पहुचाएगी तो प्रिट्यो पहिना के बाद लहां पे जो मुनार्की बनी थी एक तरी से revolutionaries उसको अपोज करते हुए काम कर रहे थे और वो लड़ाई कर रहे थे liberty के लिए और freedom के लिए तो अब क्या होता है कि जातर चो revolutionaries थे also saw the creation of nation state as a necessary part of this struggle for freedom तो वो सब चाहते थे कि nation state बने चीक है अब यहां पे क्या होता है एक individual person की बात हो रही है Italian revolutionary था गियूसिप मर्जनी यह गिनुवा में बॉन हुआ थे 1807 में he became a member of a secret society अब secret societies बनाई जा रही थी तो एक secret society उसका नाम है कार्वोनारी कार्वोनारी एक secret society थी जो revolutionaries ने बनाई थी अब यह एक young man होता है 24 years का and he was sent into exile in 1831 इसको exile पे भेज दिया जाता है यानि कि इसको देश से निकाल दिया जाता है इसको कहां भेज दिया जाता है इसको exile पे जंगल में भेज दिया जाता है यंग यूर अब ये क्या होता है ये क्या करता है ये सबसीक्वेंटली फाउंटेट टू नूर अंडर्गराण ससाइटीज एक तो कारबनर ये उसके लावा ये दो और अंडर्गराण ससाइटीज बनाता है एक होती है यंग इटली इन मर्जलिस और एक होती है Young European Burn तो Merzalist में इस बनाता है Young, Clean Merzalist और इस बनाता है Young European Burn इनके जो members थे वो उसके जैसे सोच विचारों के ही थे और इन लोग कहां-कहां से आते थे Poland से, France से, इतली और German State से आते थे मर्जुनी कहता था कि जो बगवान है वो इचाहता है जो भगवान इंटेंटेट, God had intended nations to be natural unit of mankind ये कहता है कि जो nations है, जो country है वो natural unit होती है mankind की एक मनुश्य की जो असली स्वतंतरता होती है असली जो एक मनुश्य की जीवन होता है ना जो ये nations होता है, वहीं पर होता है तो basically ये कहता था एक सेकेंड ये कहता था कि एक मनुश्य का जो भी प्रकृतिक एकाई है वो एक राश्य है, यानि एक मनुश्य की जो unit of mankind है वो उसकी country है, तो आपको उतना ज़दा deep meaning भी जाना आप जब बोलो कि ये उसका statement था कि the natural unit of mankind is the nations तो इतली है, अगर उसको independent बनाना है तो ये small states अगर सब खताम करके एक बड़ा state बनेगा जो कि इतली होगा तो इतली speaking regions जो है, वो small states है अभी इन सब को मिला करके एक country बनना चाहिए है तो इसको क्या करना पड़ेगा एक republic बनाने के लिए यही जो है Italian liberty बन सकता है, यही जो है Italian को liberty दिलाएगा इस model को इस विचार को रखते हुए बहुत से secret societies बनाए गई Germany में, France में, Switzerland और Poland में मज़नी इसका जो relentless opposition था मुनार्की को and his vision of democratic republic frightened the conservative तो जो मज़नी था वो लगतार कोशिश करे जा रहा था किससे वो oppose कर सकता है मुनार्की को और इस भी किया भी और इसके जो visions थे, democratic republic के यह डरा रहे थे अब यह एक दरे से खौफ बन रहे थे conservatives के लिए Metternish, Duke Metternish हम जानते हैं न तो Duke Metternish कहते हैं कि the most dangerous enemy of our social order is is Cusat Nazany Metternish described him as the most dangerous enemy of our social orders तो यहां पर हमने basically middle class के बारे में ज्यादा जाना इनके thoughts, विचार सब के बारे में बहुत अच्छे से यहां पर जाना जाना Thank you जाने हो जाना झाल झाल